Hey! Hi guys! Welcome to YouTube and welcome to C++ Tutorials. तो आज किस वीडियो के अंदर हम सीखने वाले हैं कमेंट्स के बारे में, कि कमेंट्स क्या होते हैं C++ के अंदर, बहुत ही easy topic है, जाता कुछ इसमें करने की ज़ूरत नहीं होती, बस थोड़े बहुत syntax पता होने चाहिए कि कमेंट्स का क्या use है basically, बाकी जाता कुछ इसमें है नहीं, तो सबसे पहला question आता माइंट के अंदर की कमेंट्स क्या चीज होती है, तो कमेंट्स वह चीज होती है जो compiler कभी भी read नहीं करता, basically compiler और interpret क्या करते हैं, कमेंट्स को ignore कर देते हैं, उनको read नहीं करते हैं, जैसे कि हमार पास coding की line होती है, code की एक line हो गई, code की दूसरी line हो गई, उसके बाद आपने comment लिखा, दूसरी line के बाद आपने कोई comment इंसर्ट कर दिया, तो compiler क्या करता है? read करता है हर एक line को code की, तो उसने पहली line code की read की, दूसरी लाइन code की read की और तीसरी लाइन में comment था comment का syntax उसको दिखा और उसने क्या कर दिया उसको वहीं पर ignore कर दिया अगर ignore ही करवाना था text को तो comment की जरूरत क्यों पड़ी तो comment की जरूरत हम लोगों के लिए पड़ी ताकि हम लोगों को पता लग जाए कि basically हम कर कह रहे हैं प्रोग्राम में for example आपने एक function बना दिया एक function create कर दिया आपने और आपको future में maybe in future आपको उसका use करना पड़े तो तब तक तो आप याद रखोगी कि वो variable क्या काम करता था ये function क्या काम करता था कैसे काम करता था तो आप क्या कर सकते हो वहाँ पर एक comment create कर सकते हो उस function के उपर एक comment create कर सकते हो और उस function sorry उस comment के अंदर आप उस function की working लिख सकते हो आप लिख सकते हो उस comment के अंदर कि ये variable का क्या काम था इस function का क्या काम था ब्ला ब्ला ये सारी की सारी details आप उस comment के अंदर लिख सकते हो और ये comment हमेशा interpreters और compilers क्या करेंगे ignore करेंगे तो comments आप लोगों के लिए होते हैं हम लोगों के लिए होते हैं ताकि हम लोगों को हमारे लिखे हुए programs की समझ रहे बाद में भी चाहे हम कितनी भी time बाद उसमें काम करें तो सिर्फ हमारे लिए होते हैं comments ताकि हम हमारे functions को या जो भी program हमने लिखा हुआ है उसको describe कर पाए comment में और in future उसका use कर पाए अच्छे से तो हमारे पास types of comment हैं यहाँ पे single line comments और multiple lines comments तो single line comment में क्या होता है कि single line comment में आप सिर्फ एक ही line को क्या बना सकते हो system comment और अगर आप चासी हो कि आप बहुत पड़े paragraph है आपके पासे बहुत जादा कुछ लिखा हुआ है out और उन सारी की सारी चीजहों को आप क्या करना चाहते हो comment बनाना चाहते हो तो आप multiple line comments का use कर सकते हो और उन सारी की सारी limited 15 lines को को आप क्या कर सकते है या 10-15 से जादा लाइनों को comment बना सकते हो कमेंट के अंदर आप चाहे तो अपना लिखा हुआ text save करके रख सकते हो या फिर comment के अंदर आप अपने created functions को भी save रख सकते हो और in future आप उस comment को open कर सकते हो और उस function को use में ले सकते हो और comment की एक और खास बाद मैं बता दूँ अगर आप comment के अंदर अपना function रखोगे तो इससे क्या होगा आपका time save हो जाएगा किस तरह से आपको delete करने की जरूद नहीं पड़ेगी function को और बाद ने आपको या फिर save करने की जरूद नहीं पड़ेगी अलग से function को आप उसी program के अंदर function को save रख सकते हो comments के अंदर जब कभी भी आपको function की requirement होगी आप सिर्फ comment के syntax को हटा दो और वो function काम कर जाएगा तो यहाँ पर आप देख सकते हो single line comment का syntax यह है double slash आपको लगाना पड़ता है किसी भी line के आगे उससे क्या होता है वो चीज क्या बन जाती है comment बन जाती है अगर आपको multiple line comment बनाना है तो आपको उन lines को किसके अंदर लिखना पड़ेगा slash slash और star से आप start करोगे syntax को और जहां तक आपको लिखना जहां तक के code को आपको comment बनाना है उसके नीचे आप क्या लिख दोगे star slash और इसको close कर दोगे और उपर से लेके नीचे तक जितनी भी lines इसके अंदर होंगी वो सारी की सारी बन जाएगी comments तो अब इस चीज को practically करते यहां पर मैं simple सा एक चीज करता हूँ see out करते हैं किसी चीज को okay see out करता हूँ मैं hello world okay see out मैं hello world कर रहा हूँ यहां पर okay एक और see out कर देते हैं hello world का इसके अंदर लिख देता हूँ hi what's your your name your name okay तो what's your name लिख दे मैंने हम पर अगे तो इन चीजों को क्या करेंगे हम see out करेंगे अब हम okay see out कर लेते हैं इन चीजों को अलग लग लाइन इसमें save compile and run करते हैं okay oh sorry using name space नहीं था using name space std okay और इसको compile and run करते हैं and हमारे पास result में आएगा hello world hi what's your name okay तो अभी अभी हमने यहाँ पे study की हमारे पास किन्ने टाइप के comment है two types के एक single line comment जिसकी मदे से सिर्फ एक ही line को comment बना सकते हैं और compilers को ignore कर देगा और हमारे पास दूसरा है multiple line comment यानि कि एक ही बारी पर हम बहुत सारी line को क्या बना सकते हैं comment बना सकते हैं तो यहाँ पे hello world वाली line को मुझे comment बनाना है मैं चाहता हूं कि compiler इसको reading ना करें तो पहला भी तो लोग क्या करेंगे इसको हटाई देंगे यहां से लेकिन हम इसको बिना हटाई भी ignore करवा सकते हैं किस तरह से आपको सिर्फ इस syntax का use करना है double slash लगाना है उस line के आगे जहां से भी आपको इसको ignore करवाना है यह वाली line को तो इसके आगे जाके हम double slash लगा देंगे और यह क्या बन गया comment अब इसको compile करेंगे हैं पर result में हमें सिर्फ मिलेगा hi what's your name क्यों because जो हमारी hello world वाली line है वो comment के अंदर आती है अब तो comment हमेशा ignore करता है compiler और interpreter तो उस line को ignore कर दिया गया और हमारे पास result आया hi what's your name तो इस तरह से single line comment काम करता है अगर आप चाहते हो multiple lines को क्या करना comment बनाना तो यहां पर मैं text लिख दिया कुछ भी इसके अंदर अगर आप multiple lines को comment बनाना चाहते हो for example आप इन दोनों lines को show नहीं करवाना चाहते हो तो पहला way क्या है कि सारी line हटा दो जो हम करेंगे नहीं तो यहां दूसरा way है कि आप यहां पर double slash लगाओ इसको comment बनाओ और इसको comment बनाओ तो यह चीज भी काम कर जाएगी लेकिन suppose करो अगर आपके पास 100 lines हो और उन 100 lines को आपको comment करना है तो आप बार बार थोड़े ना यह slash slash लगाते फिर होगे तो वहां पर आप क्या भी यूज कर सकते हो multi line comments के use कर सकते हो आप किस तरह से declare करते है multiple comments बहुत easy है slash फिर star जहां से भी start करना है मैं चाहता हूँ कि इस line से यह जो जिनना भी code है यह सारा का सारा comment बनाओ तो यहां पर क्या करेंगे हम इसके बाहर लिखेंगे slash star टो यह comment बन गया इसके नीचे का सारा का सारा code comment बन गया लेकिन मैं चाहता हूँ कि सिर्फ यहां तक इसी line तक क्या हो यह comment काम करें यहां तक काम ना करें तो हम क्या करेंगे इस comment को जो हमने start किया हुआ है इसको close बिगनना है तो close करना बहुत easy है तो start लगाएंगे फिर slash लगाएंगे और ये सारा का सारा क्या बन गया comment अब इसको execute करते हैं और हमार पास result आना चाहिए hello world और hello world आ गया अब suppose कीजिए आपको सिरफ center वाली line को नहीं show करवाना है इसको show करवाना है तो क्या करेंगे इस comment को यहां से हटा देंगे last से और इसको कहां ले आएंगे इसके नीचे ending वाले syntax को इसके नीचे लिख देंगे हमारी second line के तो अब क्या होगा इसके अंदर के जितना भी code है वो काम नहीं करेगा तो अब हमें result बिलना चाहिए hello world और उसके नीचे shd जो भी हमने लिखा हुआ है तो यह दिखे result में हमें आ गया इस तरह से comment काम करते है comments सिर्फ एक syntax है इस syntax की मदद से हम क्या कर सकते है हमारे code को या फिर code को basically ignore करवा सकते है या इस comment के अंदर हम कोई भी text को insert कर सकते है अपनी मरजी से जो चाहे हम यहाँ पर लिख सकते है कोई रोक टोक नहीं होते है आपको वो compile कर जाएगा आपका code compile कर जाएगा और यह जितना भी comment के अंदर वाली lines है यह सारी सारी ignore की जाएगी कोई कोशन तो आप comment section ने पूर सकते हो बहुत easy topic था comments वाला हमारे पास comments क्या होते है सिर्फ syntax है इस syntax के अंदर जो कुछ पी लिखा होगा वो सारा का सारा compiler और interpreter क्या कर देंगे इग्नोर कर देंगे सिर्फ और सिर्फ तो thank you so much for watching please like share and subscribe और description में link मिल जाएंगी आपको बहुत सारी detail में होगा वहाँ पे comments के uses वगेरा बताया है उस article में अगर आपको read करने तो आप read कर सकते हो बैसे तो इसके uses यह हैं कि आपको information मिल जाती है program की और आप भीना delete कि यह program को क्या कर सकते हो ignore कर वा सकते हो so thank you so much for watching please like share and subscribe by take care quick question in the comment section पूसक्ट बाइ